Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है medicinal chemistry थर्ड के अंतर्गत tetracyclines. और इस वीडियो में हम लोग tetracycline antibiotics का एक जनरल introduction, उनका structure, chemical degradation, उनका classification, Mechanism of Action इत्यादि को एग्जाम्पल्स के साथ आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। Tetracycline जो है वो अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक जो कि हमने पिछले टर्न पर आपसे डिस्कस किया था, उनके जैसे ही बैक्टीरियल प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स होते हैं जो कि एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम पोटेंट antibiotics हैं। और ये हमें प्राप्त होते हैं कुछ सॉइल एक्टिनोमाइटिस बैक्टीरियाज लाइक स्ट्रेप्टोमाइसिस और इनके जो स्पीसीज के बैक्टीरियाज हैं उनके फर्मेंटेशन करने के बाद। Tetracycline जो है वो वहाँ पर आपको लीनियर यानी एक लाइन में एनुलेटेड सिक्स मेंबर रिंग्स देखने को मिलती हैं। जैसा लीनियर structure आपने देखा था आ, क्या नाम है एंथ्रासिन के केस में, यहाँ पे तीन बेंजीन रिंग आपस में जुड़ी होती हैं, वैसा ही कुछ structure है। एक एक्स्ट्रा रिंग है यहाँ पर, जो चार रिंग होने की वजह से फोर का मतलब हो गया टेट्रा और साइकिल है, चार साइक्लिक रिंग है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं tetracyclines. टेट्रा मतलब फोर, साइक्लिन्स मतलब रिंग्स, ठीक। तो अगर आप इसको और प्रिसाइजली देखें या इसके chemistry और structure की बात करें तो इसके structure में हमको ऑक्टाहाइड्रोटेट्रासीन टू कार्बोक्सामाइड जो है वो एक बेसिक मोइटी रूप में दिखाई देती है, जहां पर चार जो रिंग सिस्टम लगे हुए हैं। It is the structure of octahydrotetracene two carboxamide. आप देख रहे हैं इसकी नंबरिंग जो है हम लोग यहाँ से करते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven and twelve, these are the positions. और जो हमारे जहाँ पर रिंग्स आपस में जुड़ी हुई हैं उसको हम बोलेंगे, जैसे कि फोर और फाइव के बीच में का, तो इसको बोलेंगे four A, that position is five A, this position is six A, this is ten A, this is eleven A and this is twelve A. तो इस तरीके से इसकी नंबरिंग की जाती है और दूसरे पोजीशंस पे यहाँ पर जो कार्बोक्सामाइड है ये जनरली हमको हर जगह देखने को मिलेगा। अब जो सब्स्टिट्यूशंस हैं वो fourth position, fifth position, sixth position, five A और four A position, now seventh position, दस, ग्यारह, बारह और एक पे हम लोग जो है ऑक्सो ग्रुप या हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा करके tetracyclines जो है वो प्राप्त करते हैं। यानी कि जो ये structure मिलेगा tetracyclines में आपको ये चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलेंगी। बात करें इसकी chemistry की, तो यहाँ पर हमने पहले कहा कि बेसिक रिंग सिस्टम ये है। इसके बाद जो स्टीरियो chemistry है tetracyclines की वो, वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। Carbon number four, five, six, five A और फोर ए, जब हम tetracycline का structure अभी आपको दिखाएंगे वहाँ पे ये पोजीशंस और ट्वेल्व ए पोजीशंस, इन जगहों पर हमको जो है कायरल कार्बन्स देखने को मिल सकते हैं अगर हम इन पे सब्स्टिट्यूशन करते हैं। तो आइए structure देख लेते हैं पहले। ये देखिए आपके सामने जो ये structure आप दिख रहा है, this is the general structure of tetracyclines, जो नेचुरली अकरिंग है या फिर सेमी सिंथेटिक भी हो सकती हैं। इन जगहों पर आप देखिए कि यहाँ पर ए वन चार रिंग सिस्टम है, ए बी सी डी हम बोल रहे हैं, ए हम उस रिंग को बोलेंगे जहाँ पर कार्बोक्सामाइड ग्रुप लगा होगा, ठीक। अब यहाँ पे देखिए fourth position, five position, six position और सेवन पोजीशन पर ढेर सारे सब्स्टिट्यूशन आपको दिखाई दे रहे हैं। इसी तरीके से वन और ट्वेल्व, इलेवन और टेन पे हमको जो है हाइड्रोक्सी या, या ऑक्सो ग्रुप, कीटो ग्रुप देखने को मिल रहा है। जो ऑक्सीसाइक्लिट सॉरी oxytetracyclines होती हैं और doxycycline साइक्लिन्स होती हैं, इन दोनों पे जो फाइव पोजीशन है, दिस फाइव पोजीशन पे अल्फा हाइड्रोक्सिल सब्स्टिट्यूशन होता है, जिसकी वजह से हमको छः कायरल सेंटर्स देखने को मिलते हैं। ज़्यादातर और जो इनके अलावा जितने भी हैं यहाँ पर हाइड्रोजन ही होगा, जिसकी वजह से आपको सिर्फ पांच कायरल सेंटर्स मिलेंगे। और वो पांच कायरल सेंटर कौन, सॉरी कायरल सेंटर्स कौन कौन से होंगे, फोर्थ, फोर्थ ए, आपका फाइव ए, ठीक है, सॉरी फाइव पोजीशन पे तो मतलब नहीं रहेगा, तो फाइव ए और सिक्स, इसके अलावा आपको ट्वेल्व ए, इन जगहों पर जो है सिर्फ पांच पोजीशन पे कायरल सेंटर देखने को मिलते हैं, इन दो ड्रग्स को छोड़ करके और जितनी भी ड्रग्स हैं वो इन दोनों में कितने होंगे, कायरल सेंटर छः होंगे, बाकी सब में पाँच होंगे। अब इसके structure को और थोड़ा ध्यान से देखने पे हमें पता चलता है कि ये तीन पार्ट में ये structure टूट सकता है। Tetracycline जितने भी होती हैं वो एम्फोटेरिक कंपाउंड्स होते हैं जो कि वाटर सॉल्युबल सॉल्ट्स बनाते हैं जब भी उनका रिएक्शन हम लोग करें एसिड या बेसिस के साथ। नेक्स्ट इसको देखिए, जो आपके रिंग ए पे हाइड्रोक्सी ग्रुप, ये कार्बोक्सामाइड ग्रुप और ये ऑक्सो ग्रुप लगा हुआ है, ये सब कुछ जो है मिल करके एक, एक कंजुगेटेड ट्राइओन सिस्टम बनाते हैं, जिसका पी के वैल्यू 2.8 से 3.4 होता है, जो कि एसिडिक इन नेचर होता है, यानी ये पार्ट जो है ड्रग का वो क्या है, एसिडिक इन नेचर है। दूसरा जो हमारा पार्ट है वो डी, सी और बी साइड के बारह, ग्यारह और दसवां पोजीशन जो है यहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप और जो फिनॉल ग्रुप आपको देखने को मिल, सॉरी हाइड्रोक्सी और ऑक्सो ग्रुप की वजह से कुछ कभी फिनॉल, ये आपस में चेंज होते रहते हैं पोजीशंस पे, अभी आगे हमको दिखेंगे अभी। और इनकी वजह से कंजुगेटेड फिनॉल डाइकीटोन सिस्टम हमको प्राप्त होता है, जिसका पी के वैल्यू 7.2 से 7.8 यानी डिफरेंट डिफरेंट ड्रग्स का इसके बीच में ही होगा, जो कि एक स्लाइटली एल्कलाइन पीएच हमको मिलता है, यानी कि ये जो पोर्शन है हमारे ड्रग का वो स्लाइटली एल्कलाइन या बेसिक मॉइटी जो है ये मानी जाएगी। नेक्स्ट ये जो तीसरी पोजीशन है यहाँ पे मैंने हाइड्रोजन लगा करके अमोनियम कटायन मॉइटी के रूप में इसको लिखा है, नहीं तो जनरली यहाँ पर अमीन जो है हमको टर्शरी अमीन देखने को मिलता है दो मिथाइल ग्रुप्स के साथ, जिसका पी के वैल्यू 9.1 से 9.7 होता है डिफरेंट डिफरेंट ड्रग का, यानी कि ये स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन पोर्शन है हमारी ड्रग का। तो दो पोर्शन यहाँ पे एल्कलाइन है, एक स्लाइटली और एक स्ट्रॉन्ग, और जबकि एक जो है यहाँ पर एसिडिक मॉइटी हमको यहाँ पर देखने को मिलती है इस structure में। एक बहुत ही खास बात है हमारे इस tetracycline स्ट्रक्चर्स की कि जो नेचुरल tetracyclines हैं वो एपिमराइजेशन के थ्रू भी जा सकते हैं, और इस एपिमराइजेशन जो है, ये एपिमराइजेशन जो है वो कार्बन नंबर चार पे हमको देखने को मिलता है। अभी आप देख रहे हैं जो नेचुरल antibiotics हैं, जो नेचुरल tetracycline antibiotics हैं, वहाँ पर ये हमने डॉटेड लाइन से लिखा है। डॉटेड लाइन का मतलब है बिलो द प्लेन, ये हमको जो अमीनो ग्रुप दिखाई दे रहा है ये बिलो द प्लेन दिखाई देगा, जो टर्शरी अमीन ग्रुप है ये बिलो द प्लेन होता है, और हाइड्रोजन जो यहाँ पर लगा होता है वो अबव द प्लेन लगा होता है। लेकिन एपिमराइजेशन होता है कार्बन नंबर फोर पे, जिसकी वजह से जब भी कभी कोई इंटरमीडिएट पीएच रेंज मिलता है दो से छः के पीएच के बीच में, और इसकी वजह से हमें ईपी tetracyclines मिलती हैं। ईपी tetracycline जो होती हैं वो होती हैं इनएक्टिव, जबकि ये जो आपके सामने tetracycline का structure बना है they are the active ones. तो एपिमराइजेशन होने पर वो इनएक्टिव या लेस एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ये tetracyclines हैं और यहाँ पे मैंने कहा कि हाइड्रोजन जो है वो अबव द प्लेन है और ये डॉटेड लाइन वाला बिलो द प्लेन जो टर्शरी अमीन ग्रुप लगा है वो बिलो द प्लेन लगा हुआ है। लेकिन जब भी एपिमराइजेशन होता है तो ये चेंज हो जाती है इनकी पोजीशंस, यानी ये जो नाइट्रोजन है वो कहाँ चला जाएगा अबव द प्लेन, हाइड्रोजन कहाँ चला जाएगा बिलो द प्लेन, और जिसकी वजह से हमें एक फोर ई पी tetracyclines प्राप्त होंगी जो कि लेस एक्टिव होती हैं या फिर इनएक्टिव होती हैं। एक तरीके से कह सकते हैं कि पीएच के एक स्टेबल पीएच या एक टू से सिक्स पीएच के बीच में हमारी ड्रग जो है वो थोड़ा सा कभी कभार जो है उसकी एक्टिविटी कम हो सकती है due to the epimerization. Chemical degradation की बात करें तो ये भी एक example ऑफ Chemical Degradation ही है, लेकिन अगर स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस अटैक करें हमारे tetracyclines के ऊपर तो वो जो है जो OH ग्रुप है सिक्स पोजीशन के ऊपर उनकी वजह से उसको इनएक्टिव tetracyclines में कन्वर्ट कर सकता है। पीएच दो से छः के बीच में ये दोनों एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं, जैसे कि एक्टिव और इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं, अभी अभी आपने देखा। और यहाँ पर एक चीज़ और देखने वाली बात है कि ये जो डबल बॉन्ड है इसकी भी शिफ्टिंग होती रहती है। ये डबल बॉन्ड जो कि हमारा बारह और ग्यारह ए के बीच में था, ये अगर ट्रांसफर हो जाए हमारे ऑक्सीजन के साथ तो हमारा जो हाइड्रोजन है वो ट्रांसफर हो जाएगा इस कार्बन के ऊपर, ठीक है। तो ये भी एक दूसरे में क्या होते रहती हैं, पोजीशंस चेंज होती रहती हैं और एपिमराइजेशन जो है वो किस इस प्रकार से हो रहा होता है। लेकिन वो जो ड्रग्स, ऐसी ड्रग्स जो नेचुरल ड्रग्स हैं जनरली, वहाँ पर हमको देखने को मिलता है हाइड्रोक्सी जो पोजीशन है सिक्स पोजीशंस पे, वो वो ही जो है डिग्रेडेशन करने का सबसे बड़ा कारण है। अब देखिए जो एक्टिव फॉर्म है, अगर इस पे एसिड जो है वो अटैक करते हैं, एच प्लस आयन मान लीजिए वहाँ से आ रहा है, तो जो कार्बन नंबर सिक्स है उसके ऊपर जो OH ग्रुप लगा हुआ है और फाइव ए के हाइड्रोजन, यहाँ पे जो हाइड्रोजन लगा हुआ है, इनको हटाएंगे, इनको इन, इन, इनके साथ जो है वो रिएक्ट करेंगे और जिसकी वजह से ये जो बॉन्ड जब OH ग्रुप हटेगा तो ये बॉन्ड ट्रांसफर होगा कहाँ पे, कार्बन नंबर फाइव और फाइव ए के बीच में डबल बॉन्ड के रूप में। जब ये डबल बॉन्ड बनेगा तो this double bond will also shift between the this position. तो ऐसा हमको देखने को मिलेगा, hydrogen will shift to this double bond O, तो ये यहाँ पे क्या बनाएगा, हाइड्रोक्सी ग्रुप बनेगा। और यहाँ पे इस रिंग के सिस्टम हमको क्या दिखाई देगा, दो डबल बॉन्ड दिखाई देगा, और पहले इस रिंग में कोई भी डबल बॉन्ड नहीं दिखाई दे रहे थे। अभी यहाँ ये वाले डबल बॉन्ड को छोड़ करके इधर कोई डबल बॉन्ड नहीं था, लेकिन अभी यहाँ पे आपको ये शिफ्टिंग हो गई डबल बॉन्ड की और ये देखने को मिला। अब ये जो एनहाइड्रस tetracycline का structure आपके सामने आ रहा है, ये क्या होता है, इनएक्टिव होता है, यानी कि एसिड की प्रेजेंस में इस प्रकार से ये टूट जाता है। बेस की प्रेजेंस में भी क्या होगा कि यही जो पोजीशन नंबर सिक्स का हमारा हाइड्रोक्सी ग्रुप है वो हमारे इलेवन नंबर के हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ जुड़ेगा और यहाँ से वाटर के मॉलिक्यूल के निकलने की वजह से एक जो है आपका लैक्टोन रिंग का फॉर्मेशन होगा। ये ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़ जाएगा, सॉरी ये ये ऑक्सीजन इस कार्बन के साथ जुड़ेगा, not not this oxygen, this this carbon will attach to this oxygen, जिसकी वजह से क्या बनेगा, एक लैक्टोन रिंग बनेगी और इस लैक्टोन रिंग के फॉर्मेशन की वजह से ये जो रिंग आपका फोर रिंग सिस्टम है ये यहाँ से ब्रेक हो जाएगा। इस ब्रेक होने की वजह से आपको फिर से एक इनएक्टिव फॉर्म जो है वो प्राप्त होगा। यानी कि अगर एसिड अटैक करते हैं तो भी एनहाइड्रस tetracycline हमको मिलती हैं, और अगर बेस अटैक करते हैं पोजीशन नंबर सिक्स के ऊपर तो हमको जो है इनएक्टिव लैक्टिन लैक्टोन रिंग वाला एक डेरिवेटिव प्राप्त होता है जो कि क्या होगा, इनएक्टिव होगा। नेक्स्ट ये था Chemical Degradation. अब बात करते हैं classification की। तो जनरली जो हमारे tetracyclines हैं इनकी तीन क्लासेस हमको देखने को मिलती हैं। एक हमारी नेचुरल ये जाँच जिनको हम बायोसिंथेटिकली प्राप्त करते हैं, दूसरी हमारी सेमी सिंथेटिक ड्रग्स क्योंकि नेचुरल ड्रग्स से ही सेमी सिंथेटिक तरीके से प्राप्त की जा सकती हैं, और तीसरी हमारी प्रोटेट्रासाइक्लिन्स। तो आपके सिलेबस में नेचुरल और सेमी सेमी सिंथेटिक ड्रग्स हैं, तो इनके स्ट्रक्चर्स भी हम लोग साथ ही साथ देख लेते हैं। नेचुरल tetracyclines जो है उनका structure कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि OH ग्रुप जनरली लगा होता है सिक्स पोजीशन पर, ये हमको ध्यान देने वाली बात है, इसीलिए इनका जल्दी डिग्रेडेशन हो सकता है, जैसा भी हमने ऊपर देखा था। नेक्स्ट, इसके साथ ही साथ आर वन, आर टू और आर थ्री जो है पोजीशन नंबर फोर सॉरी फाइव आपका सिक्स और सेवन पे लगे होते हैं। अब ये आर वन आर टू क्या है, tetracycline जो कि टेट्रासाइकिल जो कि हमारा साइक्लिन सॉरी tetracycline जो कि हमारी पहली ड्रग थी, इस पहली ड्रग में जो आर वन है वो एच है, आर टू जो है यहाँ पर वो सी एस थ्री और आर थ्री जो है वो एच है। एक चीज़ और देखने वाली पोजीशंस हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जो बारह ए है वहाँ पर हाइड्रोजन पाया जाता है नेचुरल tetracyclines में, जबकि सेमी सिंथेटिक या प्रो tetracyclines में यहाँ पर हमें ओ एच ग्रुप देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन है, ये भी याद रखिएगा इस जनरल structure में। और chlortetracycline की बात करें तो आर वन की जगह पे यहाँ पे सी एल आ जाता है, आर टू वही सी एस थ्री और आर थ्री वैसे ही एच रहेगा। हमने कहा अभी आपसे कि tetracycline और chlortetracycline जो कि ऑक्सी और एक ऑक्सीसाइक्लिन से अलग है, जहाँ पर हमको यहाँ पे हाइड्रोजन ही देखने को मिलेगा। तो हाइड्रोजन बाकी सब में यहाँ पे हाइड्रोजन देखने को मिलेगा, इसलिए हाइड्रोजन देखने को सॉरी हाइड्रोजन मिलने की वजह से ये पोजीशन पे कैरलिटी जो है वो क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। ये हमको देखना होगा क्योंकि एक हाइड्रोजन पहले से ही, एक हाइड्रोजन और आगे आर की जगह पे भी हाइड्रोजन होगा, तो यहाँ पे कैरलिटी जो है वो खत्म हो जाती है। ऑक्सी tetracyclines की बात करें तो ओ एच ग्रुप देखने को मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो पोजीशन नंबर फाइव है इस पर अल्फा पोजीशंस पे क्या लगे होते हैं, हाइड्रोक्सी ग्रुप, जिसकी वजह से एक एक्स्ट्रा जो है कायरल कार्बन यहाँ पर oxytetracycline के केस में हमको देखने को मिलता है। ब्रोमोटेट्रासाइक्लिन बी आर आ जाएगा, सिर्फ ये एक अंतर है। और डेक्सा मिथाइल हेक्सा tetracyclines में हमको तीनों पोजीशंस पे सिर्फ हाइड्रोजन ही देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ जनरल structure है नेचुरल tetracycline का, और इस तरीके से आप इनके डिफरेंट structure बना सकते हैं। अगर पेपर में tetracycline या chlortetracycline या oxytetracycline ये तीनों आपके सिलेबस में इनका structure पूछता है तो आप इसी जनरल structure से इसका structure बना सकते हैं वहाँ पे।
जो हमारी दूसरी क्लास है वो है सेमी सिंथेटिक tetracyclines, और अभी भी मैंने आपको दिखाया था Chemical Degradation में जो पोजीशन नंबर हमारी सिक्स है उस पर भी यहाँ पे आपको आर टू के रूप में जो दिखाई दे रहा है, सॉरी आर थ्री के रूप में, कहने का मतलब जो हाइड्रोक्सी ग्रुप था उसको अब हमने क्या कर दिया, यहाँ से हटाया। क्यों हटाया? क्योंकि हाइड्रोक्सी ग्रुप की वजह से जब हमें पता चला कि नेचुरल जो हमारी क्या नाम है tetracyclines है उनका Chemical Degradation हो रहा है एसिड और बेस दोनों की प्रेजेंस में, तो अगर अब इस हाइड्रोक्सी ग्रुप को यहाँ से हटाएं तो जो है इसकी एक्टिविटी थोड़ी सी बढ़नी चाहिए। तो ये सार में भी आप ये पॉइंट लिख सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं एग्जाम्पल्स की। तो doxycycline जो है वो आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर आर वन की जगह पे हाइड्रोक्सी ग्रुप, आर टू की जगह पे आपको हाइड्रोजन, आर थ्री की जगह पे सी एच थ्री और आर फोर की जगह पे हमको हाइड्रोजन देखने को मिलता है। जबकि माइनोसाइक्लिन में आपको ये तीनों जगह जो है वन टू थ्री जो है वो हाइड्रोजन ही है और आर फोर की जगह पे हमको एक एमीन ग्रुप देखने को मिलता है। मीथासाइक्लिन में आपको ओ एच ग्रुप मिलेगा आर वन की जगह पे और आर टू और आर थ्री, मतलब आर थ्री उपलब्ध नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आर टू जो है वो डबल बॉन्ड मिथाइलिन ग्रुप देखने को मिल रहा है, डबल बॉन्ड सी एच टू है, इसीलिए क्योंकि दोनों बॉन्ड जो है वो डबल बॉन्ड से कंप्लीट हो जाएगा तो इसलिए आर थ्री जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा। मोनोसाइक्लिन में भी सेम चीज़ होगी और यहाँ पर जो आर फोर है उसकी जगह पे हमको सी एल ग्रुप देखने को मिलेगा। इन दोनों में सिर्फ ये अंतर है। और सेनासाइक्लिन में आपको सब जगह पे सिर्फ हाइड्रोजन देखने को मिलेंगे। तो ये है general structure of semi synthetic tetracycline. Doxycycline आपके सिलेबस में, जिससे आप सॉरी doxycycline भी और मीनोसाइक्लिन दोनों आपके सिलेबस में, दोनों का जो है आप structure यहाँ से बना सकते हैं। प्रो tetracycline आपके सिलेबस में नहीं है इसलिए मैं सबका structure नहीं दे रहा हूँ, लेकिन एक जनरल प्रो tetracyclines का structure देखें। हाँ, इसके structure में एक दिन ध्यान दीजिएगा, बारह पोजीशन पे हाइड्रोक्सी ग्रुप होता है जबकि नेचुरल में यहाँ पर नहीं था। यहाँ पर भी सेम चीज़ें हैं, बस यहाँ पे R one R two R three जो है इस जगह पे कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं है। हमारे सिक्स पोजीशन पे सी एच थ्री और ओ एच ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट होगा प्रो tetracyclines में। और जो खास बात है वो ये है कि जो हमारा कार्बोक्सामाइड ग्रुप था उसके नाइट्रोजन में से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके आर डिफरेंट आर ग्रुप्स यहाँ पर लगे होंगे। कुछ साइक्लिक भी होते हैं, कुछ जो है क्या नाम है सिंपल ग्रुप्स होते हैं, या कई बार बड़े कॉम्प्लेक्स ग्रुप लगे होते हैं आर की जगह पे। और इनके कुछ example हैं जैसे रोटली tetracycline, लेमी tetracycline, क्लोमो tetracycline, एपीसाइक्लिन, पिप्रासाइक्लिन, गुमेसाइक्लिन, मेग्लूसाइक्लिन, ईटीसी। ये जो एग्जाम्पल्स हैं वो हमारे प्रो tetracyclines के एग्जाम्पल्स हैं और इनका जनरल structure कुछ इस प्रकार से हमको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की या Mechanism of Action की। तो tetracycline जो होती हैं वो मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया आपको कि ये बैक्टीरियल प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स हैं और इनका जो मोड ऑफ एक्शन है या Mechanism of Action है वो बिल्कुल सिमिलर है एज द अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक, जो कि जस्ट पीछे हम लोगों ने उसका फिगर भी बनाया था। तो वैसा फिगर आप यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं जैसा कि आपने अमीनोग्लाइकोसाइड के केस में बनाया था।
देखिए, जब नॉर्मल कंडीशन होती है तो जो बैक्टीरियल प्रोटीन सिंथेसिस है वो M, M R N A के थ्रू चलती है और ये एम आर एन ए जो अटैच करता है thirty S ribosome sub unit of ribosome of bacteria, जिसकी वजह से प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट होती है और जो पेप्टाइड्स बनते हैं, नए फ्रेगमेंट्स जो बनते हैं प्रोटीन के, वो फिफ्टी एस राइबोसोमल सब यूनिट के ऊपर जाकर के जुड़ते हैं और फिर इलोंगेशन होता है और आगे चल करके प्रोटीन सिंथेसिस जो है वो कंप्लीट होती है। लेकिन जो tetracycline है या अमीनोग्लाइकोसाइड्स है ये बाइंड कर जाते हैं थर्टी एस राइबोसोम सब यूनिट्स पे और उस इस अटैचमेंट की वजह से जो अमीनोसाइल टी आर एन ए है, जो ट्रांसफर आर एन ए है, जो एम आर एन ए को अपना जो कॉम्प्लेक्स, अ, जो इंटर, अ, जो शेयरिंग करते हैं वो इंटरफेयर्ड होती है और इस इंटरफेयरिंग की वजह से आप कह सकते हैं इनकम्प्लीट प्रोटीन सिंथेसिस होती है, या आप कह सकते हैं इनहिबिशन ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस होती है, या फिर कुछ, अ, अ, फॉल्स, अ, अ, अमीनो एसिड्स बनते हैं, अ, सॉरी, वो बन-, अमीनो एसिड के जुड़ने की वजह से, अ, प्रोटीन सिंथेसिस जो है वो गड़बड़ हो जाती है। और पर्टिकुलरली ये प्रोटीन्स जो है वो बैक्टीरियल की ग्रोथ के लिए ज़रूरी हैं और वो जब उसे नहीं मिलती है तो बैक्टीरिया की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो this is the mode of action of, uh, tetracyclines and aminoglycosides both. अब बात करते हैं कुछ रेफरेंसेस की, जो कि ये कहाँ से लिया गया है ये सारा का सारा। तो Wilson Griswold text book of organic medicinal and pharmaceutical chemistry से ही मैंने जनरली इसको लिया है और आप देखेंगे कि जितनी भी किताबें हैं उन सब ने विल्सन ग्रिसॉल्ट टेक्स्ट बुक्स से ही लिया है इस पर्टिकुलर टॉपिक में। बाकी टॉपिक्स तो मुझे बहुत सारे ढूंढने पड़ता था, लेकिन इसमें मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी क्योंकि ये सब कुछ विल्सन ग्रिसॉल्ट में मिल रहा था। सेम चीज़ आपको एलगार में भी मिलेगी, कुछ पॉइंट्स अलग हैं, जैसे classification एलगार सामी से मुझे लेने को मिल गया, एस एन पांड्या में भी कुछ पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिले मुझे। और जो स्ट्रक्चर्स हैं वो मैं हमेशा से आपसे कहता हूँ कि स्ट्रक्चर्स आप जो है चेक करें तो PubChem dot N S N C B I से आप जा कर के चेक कर सकते हैं, वो आपको परफेक्ट, अ, जो स्ट्रक्चरल बातें हैं वो हमें वहाँ से पता चलती हैं, कुछ, अ, हमें, अ, मोड ऑफ एक्शन वगैरह भी वहाँ से देखने को मिल सकता है, यूजेज इत्यादि भी। तो आप जो है, अ, इन, अ, जगहों का, इन रेफरेंसेस का फिर से प्रयोग कर सकते हैं फॉर द फर्दर रीडिंग, अगर आपको कुछ और एक्स्ट्रा नॉलेज जो है उसके प्रति चाहिए। तो अगर आपको टॉपिक पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अ, PDF link जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फ्रीली अवेलेबल है, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और, अ, वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।